वह नारियल पानी बेचने का काम करती थी और उसी से अपने परिवार का गुजारा कर रही थी। उस चिड़िया का व्यवहार बहुत अच्छा था। वो गरीब होने के बाद भी कमजोर पक्षियों की मदद किया करती। अरे वाह, आज तो मेरे सारे नारियल बिक गए। मैं आज अपने बच्चे के लिए बर्गर ले जाती हूँ, वो बर्गर खाकर बहुत खुश होगा। फिर Tuni Chidiya अपने बच्चे के लिए बर्गर खरीद लेती है और अपने घर की तरफ निकल जाती है। रास्ते में उसे एक भिखारी पक्षी मिलता है।
बेटी, कुछ खाने को दे दो, बहुत भूख लगी है।
चाचा जी, मेरे पास दो बर्गर हैं, आप एक बर्गर खा लें।
बेटी, भगवान तुम्हारा भला करे, अब मैं ये बर्गर खा लेता हूँ।
फिर बूढ़ा पक्षी वो बर्गर खा लेता है और चिड़िया अपने घर को आ जाती है। चिड़िया का बेटा बर्गर देखकर बहुत खुश होता है। मम्मा, बर्गर तो बहुत स्वादिष्ट है, आप भी खाओ। नहीं मेरे बेटे, आप ही बर्गर खाएं, मैं रोटी खा लेती हूँ। फिर वह दोनों माँ बेटा भोजन खा लेते हैं। चिड़िया के पड़ोस में एक कालू कौवे का घर था। वो भी नारियल बेचने का काम किया करता, परंतु उसके नारियल ज्यादा नहीं बिक पाते, इसलिए वो Tuni Chidiya से हमेशा ही जला करता।
कालू जी, चिड़िया के सारे नारियल बिच जाते हैं और आपका एक भी नहीं बिच पाता। गोरे, मैं क्या करूं जब कोई मेरे नारियल खरीदता ही नहीं। सब पक्षी उस चिड़िया से ही नारियल खरीदते हैं। कालू जी, कुछ ऐसा करिए जिससे वो चिड़िया नारियल बेच ही ना पाए, फिर सारे पक्षी हमसे नारियल खरीदना पसंद करेंगे। हाँ गोरे जी, मैं चिड़िया की रेहड़ी को चुरा लाता हूँ, फिर देखते हैं वो चिड़िया नारियल बेचने कैसे जाती है। हाँ हाँ कालू जी, ये आइडिया ठीक है, आप रेहड़ी को ही चुरा लाएं, हम उसे कबाड़े में बेच देंगे और थोड़े पैसे भी कमा लेंगे।
ऐसे योजना बनाकर कालू कौवा Tuni Chidiya के घर जाता है। चिड़िया अपने बेटे के साथ सो रही थी, तभी कालू कौवा धीरे से रेहड़ी को अपने घर ले आता है।
ले आया गोरी जी, रेहड़ी को ले आया। अब देखते हैं कल चिड़िया नारियल पानी बेचने कैसे जाती है। अब सो जाओ, कल आपको जल्दी जागना है और चिड़िया के हिस्से के भी नारियल पानी बेचने हैं।
ऐसे बातें कर वे दोनों सो जाते हैं। अगली सुबह टूनी जब अपनी रेहड़ी को गायब देखती है तो बहुत उदास होती है। मेरी रेहड़ी को कोई दुष्ट चुरा ले गया, अब मैं नारियल पानी कैसे बेचूंगी? Tuni Chidiya सोच सोच कर बहुत दुखी हो रही थी।
और कालू कौवा अपनी रेहड़ी पर नारियल पानी बेचने चला जाता है। चिड़िया के ना होने के कारण कालू के सारे नारियल जल्दी ही बिक जाते हैं और वह खुश होता हुआ अपने घर आता है। रास्ते में उसे भिखारी पक्षी रोक लेता है।
बेटा, कुछ खाने को दे दो, सुबह से कुछ नहीं खाया। मैं ये जलेबी अपनी पत्नी के लिए ले जा रहा हूँ, तुम्हें क्यों दूँ? बेटा, बड़ी भूख लगी है, थोड़ी सी जलेबी दे दो जिसे खाकर मैं सो जाऊं। दूर हट भिखारी पक्षी, मुझे घर जाने दे, मेरी पत्नी मेरा इंतजार कर रही होगी। आया बड़ा जलेबी खाने।
ऐसे बोलते हुए कालू अपनी रेहड़ी को लेकर वहां से चला जाता है और बेचारा भूखा पक्षी मन ही मन सोचता है,
लगता है आज वो चिड़िया नहीं आएगी, वो होती तो मुझे जरूर कुछ खाने को देती। कालू जी, जलेबी तो बहुत स्वादिष्ट है, अच्छा हुआ जो आप जलेबी ही लाए। खाएं गौरी जी खाएं, मुझे पता था कि मेरी पत्नी को जलेबी खाना बहुत पसंद है, इसीलिए तो मैं जलेबी लाया हूँ। कालू जी, मैंने चिड़िया को सुबह से नहीं देखा है, न जाने घर में क्या कर रही है। गौरी, मैं देख कर आता हूँ आखिर चिड़िया घर में क्या कर रही है। मैं भी आपके साथ चलती हूँ, उस चिड़िया को दुखी देखकर मुझे बड़ी खुशी मिलती है।
वो देखते हैं तो चिड़िया रेहड़ी बनाने में लगी हुई थी।
चिड़िया बहन, ये क्या कर रही हो? आप इस कबाड़े से क्या बना रही हो?
गोरी बहन, कोई दुष्ट पक्षी मेरी रेहड़ी को चुरा ले गया, तो मैं इस कबाड़े से बस अपने लिए रेहड़ी बना रही हूँ ताकि कल नारियल पानी बेचने जा सकूं।
परंतु चिड़िया, ये रेहड़ी तो बहुत छोटी है, इसमें तो थोड़े से ही नारियल आ पाएंगे।
हाँ गोरी बहन, ये रेहड़ी बहुत छोटी है, इसलिए मैं अपने बेटे को साथ ले जाया करूँगी। जैसे ही नारियल पानी कम पड़ेंगे मैं घर से और नारियल ले जाया करूँगी, तब तक मेरा बेटा वहाँ नारियल पानी बेच लेगा। फिर चिड़िया से ऐसी बातें कर वे दोनों अपने घर चले जाते हैं। और अगली सुबह Tuni चिड़िया अपनी छोटी सी रेहड़ी पर नारियल बेचने चली जाती है और कुछ ही देर में उसके सारे नारियल पानी बिक जाते हैं। बेटा, मैं और नारियल लेने जा रही हूँ, तब तक आप रेहड़ी का ध्यान रखना। ऐसे कहकर Tuni चिड़िया अपने घर चली जाती है।
उसके नारियल पानी बिचते देख कालू और गोरी सोचने लगते हैं।
देखा देखा कालू जी, आपने चिड़िया के लाए हुए नारियल पानी बिच गए, अब और लेने घर गई है। हाँ गोरी जी, मैं सब देख रहा हूँ, पर अब क्या कर सकते हैं, चिड़िया तो है ही समझदार। नाना कालू जी, आप ऐसा ना कहें, अगर चिड़िया समझदार है तो मैं भी कम चालाक नहीं। इस बार तो ऐसा आइडिया सोचा है, चिड़िया कभी नारियल पानी बेच नहीं पाएगी। जल्दी बताएं क्या सोचा है? कालू जी, हम चिड़िया के नारियल पेड़ों को जड़ों से काट फेंकते हैं, फिर तो चिड़िया का काम एकदम बंद हो जाएगा। ठीक है, आज रात को ही हम सारे पेड़ काट देंगे, फिर देखेंगे वो चिड़िया नारियल पानी कैसे बेचती है।
ऐसे सोचकर वे दोनों पति पत्नी खुश होते हैं। रास्ते में उसी जगह पर वो भिखारी पक्षी चिड़िया को रोक लेता है। उसकी हालत तो बहुत खराब थी। चाचा जी, आपको तो बहुत तेज बुखार है।
हाँ बेटी, कल से मेरी तबीयत बहुत खराब है। बेटी, कुछ पैसे दे दो जिनसे मैं अपना इलाज करवा लूं।
बीमार पक्षी की ऐसी हालत देखकर चिड़िया को उस पर बहुत दया आती है। चाचा जी, आप इस हालत में कहाँ जाएंगे? आपके पास तो रहने के लिए घर भी नहीं है। आप मेरे साथ मेरे घर चले, मैं आपका इलाज करवा दूंगी। ऐसे कहकर चिड़िया बीमार पक्षी को अपने साथ ले जाती है और बुलबुल डॉक्टर से उसका इलाज करवाती है।
बेटी, आप बहुत दयालु हो जो मुझ भिखारी को अपने घर में रखा।
चाचा जी, ये काढ़ा पी लो और सो जाओ, डॉक्टर ने आराम करने को बोला है। फिर रात हो जाती है, वो सब सो जाते हैं और देर रात होने पर कालू और गोरी चिड़िया के नारियल पेड़ों को काटने आते हैं।
कालू जी, सब सो गए हैं, अब पेड़ काटना शुरू करो। हाँ हाँ गोरी, आहिस्ता बोलो, मैं पेड़ काटता हूँ।
कालू पेड़ को काटने ही वाला था कि तभी जोर जोर से हवाएं चलने लगती हैं। तभी अचानक एक मोटी डाल कालू के सिर पर लगती है। वो तो जमीन पर बेहोश होकर गिर जाता है।
उठो कालू जी, आंखें खोलो, वरना हमें यहाँ कोई देख लेगा। जल्दी उठिए।
गोरी कालू को जगाने में लगी हुई थी कि तभी अचानक से एक मोटी डाल टूटकर गोरी के ऊपर गिर जाती है।
हाय राम, ये कालू तो बेहोश पड़ा है और मैं इस टहनी के नीचे दब गई। अब हमें कौन बचाएगा?
वो दोनों रात भर वहीं पड़े रहते हैं। सुबह जब चिड़िया गोरी को देखती है तो टहनी के नीचे से निकाल लेती है। गोरी बहन, आप ठीक तो हो और आप दोनों यहाँ कैसे आई? वो दोनों तो अपनी हरकत पर बहुत शर्मिंदा थे और बिना कुछ कहे चुपचाप वहाँ से अपने घर आ जाते हैं।
कालू जी, हमने चिड़िया का बुरा सोचा, लेकिन भगवान ने हमें ऐसा नहीं करने दिया। हाँ गोरी जी, अब मेरे सब समझ आ गया। अब दोबारा से ऐसा हम कुछ नहीं करेंगे, वरना भगवान हमें कभी माफ नहीं करेगा। हाँ हाँ कालू जी, आप ठीक कहते हो। आज के बाद हम ऐसा कभी नहीं करेंगे। भगवान के दिए में ही खुश रहेंगे और ज्यादा नारियल बेचने का लालच नहीं करेंगे।
अब कालू और गोरी सब समझ गए थे कि दूसरों का बुरा करने से खुद का ही बुरा होता है। फिर उस दिन के बाद वे दोनों सुधर जाते हैं और कभी भी चिड़िया के साथ बेईमानी नहीं करते। रात का समय था, ठंडी ठंडी हवाएं चल रही थी। सभी पक्षी अपने गर्म घोंसलों में सोए हुए थे के तभी चिड़िया का बेटा कुक्कू ठंड से कांपने लगता है। मम्मा, आप कुछ करें, मुझे बहुत ठंडी लग रही है। कुक्कू बेटे, मैं अभी घर में आग जलाती हूँ, फिर आपको ठंडी नहीं लगेगी। फिर टूनी चिड़िया जल्दी से कुक्कू के पास आग जला देती है, परंतु कुक्कू तो अभी भी ठंड से कांप रहा था। अरे, मेरे बेटे को तो तेज बुखार है, मुझे अभी बुलबुल डॉक्टर के पास जाना होगा। ऐसे कहकर चिड़िया बुलबुल डॉक्टर के घर चली जाती है और उससे कहती है, बुलबुल दी, जल्दी से मेरे घर चलिए, मेरे कुक्कू को बहुत तेज बुखार है।
क्या आपका बेटा सर्दी से कांप रहा है?
हाँ बुलबुल डॉक्टर, मैंने घर में आग भी जला दी है, परंतु मेरा कुक्कू तो ठंड से कांपे जा रहा है। फिर बुलबुल डॉक्टर जल्दी से अपना बैग उठा लेती है और चिड़िया के साथ उसके घर चली जाती है।
आपके बेटे को सर्दी लगने की वजह से तेज बुखार है। मैं ये दवाइयाँ दे रही हूँ, समय से खिला देना और कुक्कू के सामने आग जलाए रखना।
ठीक है बुलबुल दी, मैं अपने कुक्कू बेटे का पूरा ध्यान रखूंगी, उसे समय से दवाइयाँ खिलाऊंगी और आग को भी ना बुझने दूंगी। कुक्कू को दवाइयाँ देकर बुलबुल वहाँ से चली जाती है और टूनी चिड़िया सारी रात अपने घर में आग जला के रखती है और अपने बेटे को सीने से लगाकर लेट जाती है और सुबह हो जाती है।
बाप रे बाप, रात कितनी सर्दी थी, मैं तो एक करवट में ही सोता रहा। सच कालू जी, रात तो ऐसा लग रहा था जैसे हमारे घर की छत उड़ गई हो। गोरी जी चलो, हम आग जलाने के लिए लकड़ी ले आते हैं और फिर रात को सुकून से सोएंगे। बबलू बेटे, आप घर में ही रहना, बाहर बहुत सर्दी पड़ रही है, हम जल्दी ही लकड़ी लेकर आ जाएंगे।
ऐसे बातें कर वे दोनों लकड़ी लेने चले जाते हैं। और इधर Tuni Chidiya अपने बेटे को लेकर चिंता में थी। मुझे अपने घर को गर्म रखना होगा ताकि मेरे बेटे को दोबारा से सर्दी ना लग जाए। मैं आग जलाने के